नमस्कार मित्रों, आपको मेरे चैनल में स्वागत है। मित्रों, मैं आज एक नया विषय लेकर आपके सामने प्रस्तुत हुआ हूँ। ये विषय हमारे जीवन के बहुत ही महत्वपूर्ण पहलू पर प्रकाश डालता है। हाँ मित्रों, हम विवाह के बारे में बोल रहे हैं। मित्रों, विवाह एक सुखद अनुभव होता है। यदि विवाह में सही समय और सही मैच मिल जाए। मित्रों, यदि सही समय में विवाह नहीं हुआ और सही मैच नहीं मिला तो दोनों ही परिवार को दुख से जाना पड़ता है। ऐसा क्या कारण है कि कई बार सारी काबिलियत होने के बावजूद भी चाहे लड़का हो या लड़की हो, उन्हें अपना लाइफ पार्टनर सही ढंग से मिलता नहीं है। और मित्रों, अगर मिल भी जाए तो विवाह सुखद नहीं होता, या कुछ समय के पश्चात विचारों में मतभेद या अनबन या बीमारियां या किसी कारण से अलगाव हो जाता है। मित्रों, मैं बता दूं कि हमने पूर्व जन्म में जो भी कर्म किए हैं उसका फल इस जन्म में हमारे जन्म kundali में प्लानिटरी पोजीशन प्लेसमेंट के रूप में प्रकट होता है। यदि हमने अच्छे कर्म किए तो अच्छे प्लानिटरी प्लेसमेंट होता है, अच्छी दशाएं चलती है, सही उम्र में लड़के या लड़कियों का विवाह हो जाता है और बहुत सुखद, बहुत प्रेम उस विवाह में रहता है। और यदि हमने पूर्व जन्म में कुछ बुरे कर्म किए हैं और इस जन्म में अभिशाप लेकर आए हैं तो मित्रों, मैं बता दूं, प्लैनेट्स की पोजीशनिंग horoscope में, kundali में ऐसा होगा कि विवाह भले ही हो जाए लेकिन सुख का अनुभव बहुत कम होगा। कई बार आपने देखा होगा कि लव मैरिज हो जाते हैं लेकिन कुछ समय बाद अलगाववाद हो जाता है। क्या कारण है इसका? क्या ज्योतिषीय कारण है?
मैंने एक नहीं लाखों विवाह की कुंडलियाँ देखी और मैंने पाया और ये और कुछ नहीं है, प्लानिटरी पोजीशन हमारे पूर्व जन्म के किए हुए कर्मों का जो फल है इस जन्म में भुगतने के लिए प्लैनेट्स के रूप में हमारी कुंडली में, यानी कि सप्तम भाव जो कि astrology में विवाह का भाव माना जाता है, को प्रभावित करती है। और लाइफ पार्टनर मिलने के बाद भी यात्रा सुखद नहीं होती या कोई ना कोई कारण बन जाता है। हमारे द्वारा पाप कर्म करने के कारण जन्म कुंडली में प्लैनेट्स एफ्लिक्टेड, दूषित हो जाती है, जो मैरिज में डिले, अशांति और दुख लाती है। अगर विवाह हो भी जाए तो पार्टनर्स बीमार रहते हैं, उनमें अशांति रहती है, उनमें अलगाववाद होने की पूर्ण संभावनाएँ रहती हैं। अगर समय रहते उपाय नहीं लिए गए तो मामला काफ़ी दुखद भी हो जाता है। मित्रों, विवाह करने से पहले कुंडली मिलान बहुत अवश्य होता है। कई परिस्थितियों में कुंडली मिलान के बावजूद भी पाप ग्रहों की दृष्टि विवाह भाव पर, सप्तम भाव पर, कुटुंब स्थान पर इतना ज़्यादा होता है कि उसे बच पाना बहुत मुश्किल होता है। शनि ग्रह जो है मित्रों, विवाह को करवाने में देरी उत्पन्न करता है। अगर शनि ग्रह किसी कारण से किसी की कुंडली में सप्तम भाव से संबंध रखता है, प्लेसमेंट, आस्पेक्ट, कंजंक्शन, तब शनि विवाह में देरी अवश्य करेगा। और कुछ ऐसे कारण हो जाएँगे कि विवाह बड़ा ही अनऑर्थोडॉक्स होगा या सही समय पर सही मैच नहीं मिल पाएगा, और सही मैच मिलेगा भी तो आपस में कुछ ना कुछ ऐसे संबंध विच्छेद के कारक बन जाएँगे जो अवॉइड करना बहुत मुश्किल हो सकता है। मित्रों, मैं बता दूँ, astrology का एक लंबा अनुभव मेरे जीवन में रहा। देश के कई नामी समाचार पत्रों के साथ लिखता रहा और वही अनुभव मैं आज आपको शेयर कर रहा हूँ। सप्तम भाव के स्वामी का वीक होना यानी रेट्रोग्रेड, कंबस्ट, डेबिलिटेट होना विवाह को संकट में डाल देता है। सही समय पर विवाह होने ही नहीं देता। लाख कोशिश करने के बाद भी, सारी एलिजिबिलिटी फुलफिल करने के बाद भी लड़का या लड़की को सही मैच नहीं मिल पाता और गलत मैच से विवाह होता है और ये सब ईश्वरीय अनुकंपा ही है।
मित्रों, मैं बता दूं, पाप ग्रहों का शनि के साथ संबंध जैसे मंगल और राहु का एवं दृष्टि सप्तम भाव पर विवाह को तोड़ कर ही रखता है। विवाह हो भी जाए तो उसमें प्यार बहुत कम होता है, अशांति की मात्रा बढ़ने की संभावनाएं बहुत ज़्यादा होती है। यही कारण है kundali मिलान पर लोग जोर देते हैं। शनि एवं मंगल ग्रहों का एक साथ मिलकर कंबाइंड इन्फ्लुएंस सातवें घर में विवाह के भाव में होना या दृष्टि प्राप्त करना भी एक विवाह में देरी या मैच मिल ना पाना एक सबसे बड़ा कारण है। कुछ अन्य कारण भी हैं जो सप्तम भाव के अलावा भी मित्रों विवाह को प्रभावित करती है। लग्न यदि पाप दृष्टि से घिरा हुआ है तो भी विवाह में संकट उत्पन्न होता है। जन्म नक्षत्र यदि अनफ्रेंडली राशि में है, ये भी एक विवाह को नुकसान पहुंचाता है। राहु, सूर्य, चंद्रमा, जुपिटर, इन सब का एक साथ होना ये भी आपके विवाह को अशांति की ओर ले जाता है। मित्रों, सातवें भाव का स्वामी यदि छठे भाव, आठवें भाव और बारहवें में बैठा है तो ये मान के चलना कि विवाह में बहुत भारी मात्रा में अशांति या सही ढंग से लड़के को लड़क, लड़की नहीं मिलेगी और या लड़की को लड़का नहीं मिलेगा या मैच ही नहीं होगा और उम्र निकल जाएगी। मैं बता दूं मित्रों, जुपिटर यानी कि बृहस्पति, देवगुरु बृहस्पति यदि रेट्रोग्रेड है किसी भी स्त्री के तो उसको विवाह में बहुत संकट उत्पन्न करना पड़ेगा। चाहे वो कितनी भी पर्सनैलिटी उसकी अच्छी हो, अच्छी नौकरी करती हो, उसको पार्टनर मिलने में बहुत मुश्किल होगा। venus और mars यदि सातवें भाव में आ जाए तो विवाह बिल्कुल नामुमकिन है यदि उपाय ना लिया जाए। श्रोताओं, मैं आपको कुछ उपाय बता रहा हूँ। यदि इन उपायों को ये आप अगर करें तो मेरा पूर्ण विश्वास है अवश्य आपको विवाह में जो देरी है वो काफ़ी मात्रा में कम हो जाएगी। लड़कियों के लिए मैं कहूँगा कि वे रोज पूर्व की ओर मुंह कर कर 108 बार निम्न मंत्र का जाप करें। मित्रों, मंत्र है ओम नमो भगवते रुक्मणी वल्लभाय स्वाहा। लड़कों के लिए मैं बता दूं, जिन्हें अपनी लाइफ पार्टनर मिलने में मुश्किल हो रहा है, सही मैच नहीं मिल पा रहा है, वे ईस्ट की ओर मुंह करके 108 बार निम्न मंत्र का जाप करें, बहुत लाभ मिलेगा। मैंने बहुतों को देखा इसको करने के बाद उनका विवाह को जो हो नहीं रहा था वो होने के कगार में आ गया और कईयों की तो बहुत जल्दी सी हो गई। ये मंत्र है पत्नी मनोरम देही मनो मनोवरता नुसरनिम तारिणी दुर्गा संसार सागरस्य कुलोद्भवाम दोस्तों, आप इन मंत्रों का जाप करिए और अपने जीवन को सुखद बनाइए। आने वाले समय में और उपयोगी बातें आपके लेकर आऊँगा ज्योतिष से संबंधित। मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिए, मुझे लिखिए, एक सवाल का मैं जवाब दूंगा। फिर मिलेंगे दोस्तों, धन्यवाद।